मуз français तो तयार हैं आप? तो शुरुरु करते हैं कि Anglo Norman age तो सबसे पहले प्रश्ण ये उठता है कि Anglo Norman age Anglo Normans क्यों कहलाई और Normans कौन लोग थे और इसको किस तरीके सम background को समझे तो जैसे मैंने आपको बताया था कि पहले एंजल्स, जूट और सेक्सन्स लोगों ने इंग्लेंड पे हमला किया था और वो यहां बस गए थे और पूरी आपको बैक्ग्राउंड की जानकारी पिछले वीडियोज में दी थी आप चलते हम नॉर्मन्स के और नॉर्मन्स बेसिकली नॉर्थ मेन कहे जाते हैं और ये नॉर्थ मेन फ्रांस से आये थे तो इनका ओरिजन आफ फ्रांस मानिये और फ्रांस में नॉर्मन्डी के इलाके में रहने वाले नॉर्मन्स ने इंग्लिश चैनल को क्रॉस करके इंग् के अंदर हुआ इन्होंने यहां का पूरा एरिया जीत लिया और वहां से नॉर्मन्स का यहां सेटल्मेंट शुरू हुआ था अब बात आती है कि नॉर्मन्स के आने से पहले क्या सिच्वेशन थी और बाद में क्या situationist में हो जाती है देखे नॉर्मन्स से आने से पहले और बाद में जो सबसे बड़ा change आता है वो तीन खेत्र में हमें मिलता है एक है social change दूसरा literary change और तीसरा है आपका political change तो सबसे पहले बात करूँगा कि जब Normandy से यह लोग आए तो इनका leader कौन था जिसने England में हमले करने का सहस किया और इनके leader का नाम है William the Conqueror और William the Conqueror ने 1966 में English Channel क्रॉस करके जब यहां हमला बोला उस वक्त England में जो मौजूदा राजा थे उनका नाम था King Harold तो आप ये भी कह सकते हैं कि King Harold Anglo Section Age के last राजा थे क्योंकि उनके बाद एक नई एज आपके सामने आती है और वो है Anglo Normans तो William the Conqueror ने 1966 में यहां जैसे ही जितने भी Normans को लेके कबजा किया वहां से शुरू होती है Anglo Norman Age Anglo English को दिखाता है और Normans Norman के प्रभाव को दिखाता है जो कि France के निवासी थे Normandy के तो इस तरीके से ये इसका नाम Anglo Norman माना गया है दूसरी बात क्योंकि ये France के थे तो जाहिर सी बात है कि France का पूरा Culture Impact और पूरा Language का प्रभाव अब यहां पढ़ने वाला था तो जैसे ही ये लोग यहां सेटल होते हैं तो इनके आते ही सबसे पहली बात यह होती है कि पूरी सोसाइटी में French एक Official Language की तरह अडॉप्ट कर ली जाती है क्योंकि ये लोग जब यहां आते हैं तो उस समय यहां थी मौझूद पहले से जो Latin थी और Anglo-Section भाषा थी और लेकिन जैसे ही ये आते हैं तो France ज़्यादा dominant हो जाती है और उस से मौझूद अब तीन languages में हम कह सकते हैं Old English, Latin और France इसमें दबदबा किसका रहा बात करते हैं तो जैसे ये लोग आए तो England के अंदर दो changes हुए सबसे पहली बात कि England एक खास मोड से जो आप देखते थी कि हर चीज उस समय जो पहले पुरी शिवैलरिक थी warrior-based literature लिखा जाता था उस मोड से लेके England सीधे एक मोड में आता है जिसे कहते हैं centralized mode यानि कि पहली बार यहां एक central government establish होती है और इस वज़े से अब England आता है national identity वाले मोड में और nationalism के spirit पहली बार होती है तो लोगों का जो loyalty है उस power के लिए faith है वो बढ़ जाता है society में एक England centralized होने के और बढ़ा और पूरे ही जगह पे एक छत्र राजे इस्थापित हुआ और सारी चीजों को हमने बहुत ही तरीके से centralized किया तो पहली बात यहां nationality और nation के spirit पैदा होई और जब भी national spirit कहीं पैदा होती है तो सबसे ज़्यादा जिस literature का विकास होता है वो होती है history तो यहां पर history का development आगे आप देखेंगे कि कैसे होता है और भी चीजों का उससे पहले हम एक और मुद्दे पर बात करेंगे कुछ चीज है ऐसी थी जो इस एंग्लो नॉर्मन्स के time पे start होती है जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो old English है वो old English middle English का रूप लेती है अब प्रशन यह उठता है literature के विध्यारतों के लिए कि old English और middle English में फरक क्या है देखे जो old English थी जो एंग्लो सेक्शन के जमाने में चली आ रही थी उसे old English कहते हैं जो कि मैं बता चुका हूँ उसमें आप plus कर दीजिए यानि add कर दीजिए French भाशा तो formula बना old English plus French equal to आप कह सकता है middle English यानि कि जो old English मौझूद थी उसमें जब French का amalgamation हुआ तो I middle English और आपको जान के आश्चरी होगा और हर एक literature के विध्यारती के लिए बहुत important topic है कि middle age का परास या range सबसे लंबी रही है और middle English 1066 से लेके 1550 तक चली है यानि कि Shakespearean age या Elizabethan age के आने से थोड़ा पहले तो ये सबसे लंबा टाइम रहा है और अगर मैं middle English के भी division करूँ तो आप कह सकते हैं middle English है pre-Anglo-Normans, pre-chaucerian and post-chaucerian तो तीन division इसमें भी हो जाते हैं तो इस तरीके से middle English का प्रादुर्भाव हुआ यहाँ पे वो इसी दौर पे स्थापित हुई और अगर हम बात करें तो 1167 में हमारी Oxford University स्थापित हुई है और 1209 में Cambridge University स्थापित हुई है जो इसी age का एक अभिन नंग है दूसरी चीज जो है वो समाज के अंदर politically हमने क्या France से उधार लिया तो एक बहुत important topic है कि feudalism जिसे हम हिंदी में सामन्तवाद कहते है feudalism France से आया है England के अंदर तो एक बहुत important topic है कि सामन्तवाद यानि feudalism England में जो स्थापित करने में हाथ है वो Anglo-Normans का है और वो France यहाँ पर established हुआ है तो France वो देश है जिसने England के अंदर feudalism शुरू किया प्रशन ही उठता है feudalism या सामन्तवाद क्या है सामन्तवाद को अगर सरल शब्दों में कहें तो society के अंदर एक hierarchal जो होता है क्रम वार उचाई से लेके निम्न क्रम में जब लोगों का segmentation होता है उसे feudalism कहते हैं जिसमें upper class lower class को जातर exploit करता है तो सबसे उपर king और church जो होते थे और last में duke और knights और जितने nobles और इन सबसे होते हैं last में landlord और इन सबसे होते हैं सबसे नीचे होते थे workers या किसान लोग जिनका हमेशा exploitation होता था तो यह feudalism जो England आगे भी जारी रहेगा उसको France ने लाकर यहां दिया था तो यह एक बहुत important point है हर competition के लिए कि feudalism was established in England out of the French influence और Anglo-Normans influence अब बात आती है कि इसके लावा ऐसी कौन सी चीज़े होई जिस पर हमें discuss करना चीए तो सबसे पहली एक और important चीज़ मुझे आदाती है कि इसको age of transition भी कह सकते हैं यानि संक्रमन काल यह संक्रमन काल क्या था? देखे यह है Old English और यह है Modern English इसके बीच में जो संक्रमन काल रहा है इसको change करते वक्त वो Middle English तो Middle English का दौर रहा है और इसने देखा है दोनों कालों को जोडने का काम इसने किया है जो हमारा Anglo-Norman period है इसके अलावा जब यहां जो भी literature लिखा गया वो तीन हिस्सों में बढ़ा और उन तीन हिस्सों को अगर आप बात करें तो कह सकते हैं नमबर एक history जिसमें इतिहासिक चीज़ें लिखी गई नमबर दो romance जिसमें आपके कालपनिक चीज़ें लिखी गई जिसको हम दूसरे वाले हिस्से में बिलकुल discuss करने वाले और नमबर थ्री था आपके romances के बाद नमबर चौता था तीसरी चीज़ थी शिवैलरी शिवैलरी होती है वीरता तो यहाँ नाइट हुट को बहुत ज़ादा आपका यह दिया जाता था importance क्यों क्यों क्योंकि नाइट हुट एक warriors को लेता था और warriors के जितने भी जितने भी चीज़ें हैं या जितने भी stories हैं adventures की और wars की और heroic deeds की वो सारी लोगों को बड़ा excite करती थी तो जितना भी शिवैलरिक नेचर का literature है वो भी यहाँ पर आया है और शिवैलरिक नेचर के literature में सबसे interesting बात यह होती थी इसमें जादू भरी कहानिया होती थी nighthood बहुत ज़ादा impress करता था लोगों को और इसमें बड़े adventures की कहानिया है वीरता की कहानिया है जादू शक्तियों की कहानिया है monster की कहानिया है और monster से लड़ने की कहानिया है तो इस तरीके से यह सब लोगों को आकरशित करता था तो यह तीन चीज़ जो history थी जो आपका romance थे और romance इसको भी खासकल matrical romance कहा जाता है और तीसरी जो चीज़ थी shivalric nature का literature वो आने में इसने पूरी सहायता की तो यह आपका जो background था anglo-norman age का था और इसके बाद जो हमारे जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम totally literature की बात करेंगे क्योंकि जस तरीके की society होती है वो literature को उसी तरीके से प्रभावित करती है आप जानते है तो आके इस तरीके की society ने कैसा literature produce किया होगा और जिन history, romance और shivalric literature की हम बाते करें उनका स्वरूप कैसा रहा होगा यह हम बात करेंगे इसके बाद वाले वीडियो में तो मिलते हैं दोस्तों